मित्रो महाभारत की युद्ध में कौरवों के और से अग्यारा अक्छोनी सेना और पंड़ों के और से साथ अक्छोनी सेनाओं ने भाग लिया था यानि इस युद्ध में सभी महारत्यों और सेनाओं को मिलाकर करीब पचास लाग से अधिक लोगों ने भाग लिया था लेकिन यहां सवाल अब ये उटता है कि इतनी विशाल का इस सेने के लिए युद्ध के दोरण भोजन कोन बनाता था और कैसे ये सब प्रबंद करता था और सबसे बड़ा रहश्य है कि जब हर दिन हज़ारों लोग मारे जाते थे तो सामको केसे सापसे खाना बनता था तो जानते इस वीडियो में महाभारत को हम सही माइने में विश्व का पर्थम विश्युद कह सकते हैं क्योंकि उसमें सायद ही ऐसा कोई राज्य था जिसने इस युद्ध में भागना लिया हो उस काल में आरिवर्त के समस्त राजा कौरो और पांड़ों के पक्स में खड़े दिखे हम सभी जानते की स्री बलराम और रुकमी दो ऐसे व्यक्ति थे जिनोंने इस युद्ध में भाग नहीं लिया था किन्तु एक राज्य ऐसा था जो युद्ध चेत्र में होते हुई युद्ध के विरख था और वो राज्य दक्षन का उड़ुफी राज्य था महाभारत में वरणित कथा के नुसर जब इस राज्य के राज़ा अपनी सेना के साथ कुरुक्षेतर पहुँचे तो कौर्व और पांडू उन्हों ने उन्हें पने पक्ष में लेने का प्रयत्न करने लगे लेकिन उड़ुपी के राज़ा बहुत दूर दर्शी थे की कोई यूजना है अगर ऐसा हो तो किर्पया बताएं उसके वाद उड़ुपी नरेस ने कहा कि सट्टितो यहा की भाईयों की बीच हो रहे इस यूद्ध को मैं उचित नहीं माता इस ही करण इस यूद्ध में भाग लेने की इच्छा मेरी नहीं है किन्टु यह यूद्ध अफ्टल नहीं सकता इस करण मेरी यहाँ इच्छा है की मैं पूरी सेना के साथ या उपस्तिथ होकर समस्त सेना के लिए भोजन का परबंद करूँ राजा की बात सुनकर भगबन सिर्किस ने कहा कि आपका विचार उत्तम है इस युद्ध में लगब पचास लाक युद्धा भाग लेंगे अगर आप जैसा कुसल लाजा उनके लिए भोजन का परबंद करते देखेगा तो हम सभी उस और से बेफिक्र रहेंगे वैसे मुझे पता है कि सागर जैसी विचाल सेना के लिए बोजन का परबंद करना आपके और भीमसेन के अत्रिक्त और किसी में संबव नहीं है किन्तु भीमसेन इस शुद्ध से विरक्त नहीं हो सकते इसलिए मेरी आप से प्रातना है कि आप अपनी सेना से दोनों और की सेनाओं के बोजन का भार संभालिए इसके बाद उड़िपी के राजा ने सेना के बोजन का भार संभाला पहले दिन उन्होंने उपस्तित सभी योद्धाओं के लिए बोजन का प्रबंद किया उनकी कुशलता ऐसी थी कि दिन के अंत तक एक भी दना अंका बरबाद नहीं होता था जैसे जैसे दिन निकलते गया योद्धाओं के संक्या कम होती गई दोनों और के योद्धा ये देखकर हैरान हो जाते थे हर दिन के अंत तक उड़िभी नरेश के वल उतने ही लोगों का भोजन बनवाते थे जितने वास्तों में उपस्तित रहते थे किसी को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उन्हें यहों कैसे पता चलता था कि आज कितने योद्धा मृत्य को प्राप्त होंगे ताके उसी आधर पर भोजन की बेवस्ता करवाई या सके इतने विशाल सेना के लिए भोजन का परबंद करना अपने आप में एक आश्यर है था उससे बड़ा अश्यर यहो था कि इतने वड़ी सेना के लिए भोजन की बेवस्ता के अलावा अन्न का एक भी नना बरबाद ना हो किसी चमतकार से कम नहीं था आखिरकर जब अठारवा दिन युद्ध समाप्त हुआ और पंडवों की जीट हुई अपने राज्य अभी से के दिन आखिरकर युद्ध स्टर ने उडवी राज्य से पूछ लिया कि समस्त देश के राजा हमारी प्रसंसा कर रहे हैं कि किस परकर हमने कम सेना होते हुए भी युस युद्ध को प्रास्त कर दिया जिसका नेतरत पितामा भीस्म गुरू दुरोनाचारिया और हमारा ब्रहता जैसे महरती कर रहे थे लेकिन मुझे लगता है कि सबसे अधिक प्रसंसा के पात्र तो आफ हैं जिन्होंने ना केवल इतनी विसाल सेना के लिए भोजन का प्रबंद किया बलकि एक ऐसा प्रबंद किया कि एक भी दाना अन्नका विर्थ नहीं गया मैं आपसे इसका रहष्य जानना चाहता हूँ अपने जबाब में उड़फी नरिस ने कहा कि समराट आपने जो इस युद्ध में विजय पाई है उसका स्रे किसे देंगे इस पर समराट ने कहा कि स्रिकृष्ण के अत्रिक्त इसका स्रे और किसी को नहीं दिया जा सकता अगर वह नहीं होते तो कौर्वो को हराना असंब़ हुथा तब उड़फी राजा ने कहा कि महराज आप जिसे मेरा चमतकार कह रहे है वो स्रिक्रिस्न का ही प्रताब है ऐसा सुनकर वहां उपस्तित सभी लोग हैरान हो गए तब ओड़िफी राजा ने इस रहस्य से परदा उठाया और बताया कि स्रिक्रिस्न प्रत्रियार रात्री को मुंफली खाते थे मैं प्रति दिन उनके स्विर में गिनकर मुंफली रखता था और उनके खाने के बाद गिनकर देखता था कि उन्होंने कितनी मुंफली खाई वे जितनी मुंफली खाते थे उससे ठीक हजार गुना सेनिक अगले युद्ध में मारे जाते थे यदि वे पचास मुंफली खाते तो मैं समझ जाता था कि अगले दिन 50,000 युद्ध में मारे जाएंगे उसी के अनुसार अगले दिन भोजन भोजन कम बनता था यही कराण था कि युद्ध के दोरान कभी भोजन व्यर्थ नहीं गया भगबन स्री कृष्ण के चमतकार को सुनकर उनके आगे सभी नत्मस तक होगे अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना चैनल को सब्स्राइब करना कमेंट सेक्षन में जैस्री कृष्ण लिग देना